अस्सलाम वालेकुम जी, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि python के अंदर pandas लाइब्रेरी को यूज़ करते हुए डिफरेंट टिप्स एंड ट्रिक्स को कैसे यूटिलाइज़ करना है। और ये टिप्स एंड ट्रिक्स वो टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो Data Science के अंदर बहुत ही मंजे हुए खिलाड़ी जो होते हैं वो यूटिलाइज़ करते हैं जब भी किसी डेटा को यूज़ करते हुए एनालाइज करके उसमें से इनसाइट्स निकाल के किसी कंपनी को देनी होती है। तो ये टिप्स एंड ट्रिक्स की लिस्ट जो है आपके सामने हाज़िर है। अब आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप ये वीडियो पहली दफ़ा देख रहे हैं तो python ka chilla version 2.0 जो थोड़ा सा एडवांस लेवल का है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसे ज्वाइन कर लें। और अगर आप बिल्कुल बेसिक से python सीखना चाह रहे हैं फॉर Data Science तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वो कोर्स करें। और 40 दिन में आप बेसिक कोर्स कर सकते हैं एंड then अगले 40 दिन में आप एडवांस कोर्स कर सकते हैं। सो टाइम ज़ाया किए बगैर हम स्टार्ट करते हैं। जी, तो सबसे पहले जो हमारी github की repository है उसके अंदर एक फ़ोल्डर बनाते हैं pandas के नाम से, और इसी के अंदर जो पहली टेस्ट वाली फाइल्स हैं ये यहीं पे पड़ी रहेंगी। इसके अंदर एक मैं नया फ़ोल्डर बनाता हूँ जिसका नाम रखता हूँ pandas tips and tricks। ठीक है, इस फोल्डर के अंदर pandas के अंदर अब हम एक नई फाइल बनाएंगे जिसे जुपिटर नोटबुक का मैं नाम दूंगा I P Y N B के नाम से, और इसको मैं बोलूँगा टिप्स एंड ट्रिक्स के नाम से। ठीक है जी, ये इस तरीके से हमारे पास जुपिटर नोटबुक की फ़ाइल ओपन हो जाएगी। अब इसको मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि सभी को ईज़िली नज़र आए, और हम इस पे काम करना स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे कि हम इसके अंदर अपनी एक I P Y N B file को बनाना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो I P Y N B file कैसे बनानी है उसके बारे में पहले बात करते हैं। अभी हमने ये जो फाइल बनाई है इसके अंदर सबसे पहला काम ये होगा कि how to सी कि आपने python का वर्जन कौन सा इंस्टॉल किया है या pandas का वर्जन कौन सा इंस्टॉल किया है स्पेसिफिकली। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक मैं मार्कडाउन का कोड बनाता हूँ, नंबर ज़ीरो वन ज़ीरो वन टिप है how to find the version. Simple से हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली ट्रिक है how to find the version. उसके लिए हम क्या करेंगे, simply import pandas as P D कर लेंगे। ठीक है, करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे P D dot version और ये आपके सामने दो दफ़ा अंडरस्कोर आप डालेंगे इससे पहले और दो दफ़ा उसके बाद में, ठीक है। मैं इसको कोड को रन करता हूँ शिफ्ट एंटर दबा के, तो मेरे पास ये कनेक्टिंग करने के बाद यहाँ पे वर्जन आ जाएगा 1.3.4, ठीक है। अब यहाँ पे मैं अपना जो कोंडा एनवायरनमेंट है इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, लेकिन अभी मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे इसको मैं दोबारा रन करता हूँ तो देखिए हमारे पास वर्जन 1.4.1 आ चुका है, ठीक है। तो पांडा का वर्जन इस तरीके से देखना है। देन हमारे पास जो अगली चीज़ है वो है कि अगली ट्रिक हम देखते हैं। इसका एक और तरीका भी है बेसिकली वर्जन को देखने के लिए, वो हम देखते हैं पहले। जो दूसरा तरीका है एन अदर वे, वो ये है कि आप P D dot show versions, ठीक है, इसके अंदर लिख देंगे तो ये हमें बताएगा कि इसके वर्जन्स कौन कौन से, इंस्टॉल्ड वर्जन ये है, कमिट ये किया है, python का ये वर्जन है, python बिट्स का ये ऑपरेटिंग सिस्टम ये है, फलां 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 फलां, हर एक चीज़ हमारे सिस्टम के बारे में इंफॉर्मेशन पूरी की पूरी आ जाएगी। और ये pandas की डिपेंडेंसीज जितनी भी हैं उस सभी के वर्जन यूज़ करके हमें बता देगा, मतलब पांडा के अंदर कौन कौन सी डिपेंडेंसीज हैं, मतलब पांडा किसके साथ काम काम करता है, तो ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। तो pandas को शो वर्जन करेंगे तो हमारे पास ये वाला एक पूरे की पूरी लिस्ट आ जाएगी। अब इसके बाद अगली चीज़ आती है, जब भी हम कोई डेटा सेट पे काम करते हैं सबसे पहले हमें एक डेटा सेट बनाना होता है, डेटा फ्रेम, ठीक है। तो मैं इसको दूसरा नाम देता हूँ zero two dash make a data frame. Data frame जब हम pandas में बनाना है तो वो भी बना सकते हैं, ज़रूरी तो नहीं है कि हमने सिर्फ और सिर्फ और डिफरेंट किस्म की, अ, जो लाइब्रेरीज उन्हें यूज़ करके बनाना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने pandas इंपोर्ट पहले की हुई है, तो इसको नाम देते हैं P D dot data frame, ठीक है। यहाँ पे इसको मैं मार्कडाउन में ले आया हूँ, तो मैं एस्केप दबा के वाई दबाऊँगा तो ये कोड में कन्वर्ट हो जाएगी। P D dot data frame, data frame हमने बनाना है पांडा का। तो अगर आपके पास, अ, जो github का को पायलट वर्जन है तो आपको ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे बता देगा कि आपने आगे क्या करना है, लेकिन इसको मैं बेसिकली आपको डिफरेंट तरीके से बना के दिखाता हूँ। यहाँ पे हमने छोटी ब्रैकेट डाली, फिर हमने डाली दरमियानी ब्रैकेट, जिससे हम क्या करेंगे, एक की बनाएंगे, डिक्शनरी बनाएंगे और फिर उसके अंदर ये सारी लिस्ट वगैरह ऐड करेंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये कॉलम का नेम होगा ए, फिर बाद में कॉलन होगा, फिर 1 2 3 उसके अंदर होगा, बी की वैल्यूज़ 4 5 6 होंगी, ठीक है। तो आप इसको कह सकते हैं फॉर एग्जांपल कॉलम 1, या इसको मैं कह देता हूँ ए कह देते हैं, बड़ा ए कह देते हैं, बी, ठीक है।
इसको कह देते हैं ए कॉलम, इसको कह देते हैं बी कॉलम। तो इस तरीके से क्या होगा, कॉलम का नाम ये हो गया, लेकिन यहाँ पे लिस्ट के अंदर उसकी वैल्यूज़ आ गई। तो ये आ गया डेटा फ्रेम। अब इस डेटा फ्रेम को मैं रन करता हूँ तो ये डेटा फ्रेम बन गया, लेकिन मैंने इसे स्टोर भी करना है, तो मैं इसे डेटा फ्रेम के अंदर, सॉरी, डी एफ के अंदर स्टोर कर लूँगा। डी एफ के अंदर स्टोर करने से ये डी एफ के अंदर चला गया। अब जब मैं दोबारा से इसको देखना चाहता हूँ तो मैं डी एफ डॉट सिर्फ डी एफ करूँगा तो ये डेटा मेरे सामने आ जाएगा। अगर मैं डी एफ डॉट हेड करता हूँ तो इस तरीके से ये डेटा मेरे सामने इस तरीके से आ जाएगा। अगर आपने इस डेटा को बनाने के बाद, डेटा फ्रेम बनाने के बाद इस पर काम करना है तो आप तीन से ज़्यादा भी इसके वैल्यूज़ बना सकते हैं। मतलब यहाँ पे मैं लिखता हूँ six seven eight nine twenty two, ठीक है। तो मैंने एक के बनाए हैं, दूसरे के नहीं बनाए, तो आप देखिएगा क्या होता है। यहाँ पे हमारे पास एरर आ गई है, all arrays must be of the same length. यहाँ पे इसकी जो लेंथ है वो तीन, तीन छः दो आठ है, यहाँ पे तीन है, तो इसको भी सेम बनाना पड़ेगा, ठीक है। ये देखिए आप, ये अब हमारे पास आ गया, ठीक है। तो ये इनकी लेंथ जब डिक्शनरी के अंदर आपने इसको डिज़ाइन करना है तो सेम होनी चाहिए, ठीक हो गया जी। तो इसको कहते हैं एग्जाम्पल डेटा सेट। फिर आप दूसरा काम ये कर सकते हैं, नमपाई एरे को यूज़ करके टू क्रिएट डेटा फ्रेम बना सकते हैं। कैसे, अब देखिए यहाँ पे आपने सिंपल क्या करना है, एरे बनानी है, ठीक है, एन पी डॉट एरे, फिर वन टू थ्री और four five six seven eight nine, ये हमारे पास थ्री डायमेंशनल एरे बन गई, ठीक है। अब नमपाई हमने असल में इंपोर्ट नहीं की, तो यहाँ पे लिखता हूँ import NumPy as N P कर दिया, तो ये नीचे एरे बन जाएगी, ठीक है। अब एरे को अगर देखना है तो इस तरीके से देख सकते हैं, ये हमारे पास इस तरीके से एरे बन गई है, ठीक है। एरे बनाने के बाद हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं P D dot data frame, इसके अंदर इसी एरे को हम कन्वर्ट करेंगे तो ये इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। लुक, तो ये हमारे पास एरे आ गई और इसका नाम है ज़ीरो वन टू, इसका नाम है ज़ीरो वन टू, तो हमारे पास एरे का डेटा फ्रेम यहाँ पे आ गया। तो आप इस तरीके से इसका जो डेटा फ्रेम है ऐसे बना सकते हैं। और दूसरा तरीका क्या है नमपाई को यूज़ करके बनाने का, नमपाई एरे डेटा फ्रेम को बनाने का, वो ये है कि आप सिंपली यहाँ पे P D dot data frame लिखें। डेटा फ्रेम लिखने के बाद N P dot rand N, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे रैंडम डॉट रैंड एन, या वैसे आप इसको इस तरीके से करके फोर बाई एट का बना दें। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि सिंपली आपने एक एरे बनानी है, पी डी नमपाई एरे बना के उसको रैंडम नंबर लेके तो उसको हमने क्या करना है, फोर बाई एट की बनानी है। लेट्स सी ये क्या बनती है। तो रैंडमली देखें, एक दो तीन चार, चार हमारे पास क्या है जी, इंस्टेंसेस हैं, ठीक है। और कॉलम इसके कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, फोर बाई एट लेंथ की हमारे पास बन गई, ठीक है। अब इसके अंदर हम क्या चेंजेस कर सकते हैं, अगर आपने ये न्यूमेरिकल जो कॉलम है इसकी बजाय आप रैंडमली असाइन अल्फ़ाबेटिकल कॉलम देना चाहते हैं तो सेम आपने क्या करना है, इसी को कॉपी करके पेस्ट करें, बट यहाँ पे ये देखिएगा कॉलम जो है वो A B C D E F G H ये वाले दे दें। तो यहाँ पे इसको मैं रन करता हूँ तो आप देखें zero one two three four five six seven और A B C D E F G आ गई। तो इस तरीके से आप अपने तीन किस्म के डेटा सेट, डेटा फ्रेम्स बना सकते हैं pandas और नमपाई को यूज़ करते हुए। तो ये बहुत ही एक सिंपल सी एग्जांपल है। आप इसको फोर बाई एट की बजाय फाइव बाई एट कर सकते हैं और यहाँ पे नाइन बाई फाइव भी कर सकते हैं, ठीक है। तो जितना आपको कॉलम चाहिए आप उतना बना सकते हैं। अगर इसको मैं एटी वन करता हूँ तो ये भी हो जाएगा, लेकिन एंड पे मसला है shape of the pass value is four by eighty one, indices imply four by eight, let me see five by nine. अब इसमें क्या हुआ है, सिंपली हमें दोनों ताकदाद रखने हैं, फिर भी नहीं हो रहा, तो यहाँ पे कोई मसला चल रहा है, होप सो ताकदाद वाला भी नहीं चल रहा। तो आप एरर फाउंड कीजिए कि फोर और एटी वन का क्यों नहीं बना, ठीक है। फाइव बाई एट का बन गया, फाइव बाई एटी का नहीं बन रहा, फिफ्टी बाई एटी का नहीं बन रहा। Reason behind that just check and let me know, क्योंकि चीज़ें ऐसे ही सीखने से आती हैं, अदरवाइज़ नहीं आएंगी आपको कभी भी, ठीक है। तो अब ये देखें फाइव बाई टू का भी नहीं बन रहा, हम इसको फाइव बाई सिक्स का देखते हैं बना के, फाइव बाई सिक्स का भी नहीं बन रहा, इसको टू बाई सिक्स का बना के देखते हैं, टू बाई सिक्स का भी नहीं बन रहा। एरर क्या दे रहा है, shape of the pass value is two by six, indices imply two by eight. क्यों भला, यहाँ पे देखें A B C D E F G H, reason मैंने आपको बता दी, आपको यहाँ पे नाम भी वही देने पड़ेंगे। अगर आप इसके नाम रिमूव कर दें तो आप बना सकते हैं बड़े डाटा फ्रेम, ठीक है जी। समझ आई कि नहीं आई? आगे होगी आपको। नेक्स्ट चलते हैं। तो इसके साथ ही हमने अभी हमारे पास जो कॉलम आ रहे हैं इस डेटा सेट के, जिसको मैंने P D dot data frame ये वाला बोला था, इसको मैं कहता हूँ D F is equal to this, ठीक है। अब डी एफ को देखते हैं क्या है, डी एफ है जी ये वाली चीज़, ठीक है। जब हमने इसको कॉलम को बनाया था यहाँ पे, इसको भी हमने डी एफ बोला था। अब आप क्या करें, just look into one of this data set, मतलब ये जो हमने बनाया था, ठीक है, इसको मैं कॉपी करता हूँ। अब रीनेम कैसे करना है उसको देखते हैं, ठीक है। हमारे पास जो तीसरी टिप है, How to rename columns, क्योंकि बहुत ज़्यादा दफ़ा हमें कॉलम्स को रीनेम करना पड़ता है। क्यों करना पड़ता है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। उसकी वजह ये है कि हमारे पास डिफरेंट किस्म की चीज़ें जो हैं वो आती हैं। फॉर एग्जांपल इसे मैं पेस्ट किया, हमारे पास ये वाला डेटा फ्रेम बन गया, ठीक है। अब आप देखें कि कॉलम के बीच में स्पेस है और यहाँ पे भी स्पेस है, ठीक है। हमने इनको करना है रीनेम। रीनेम करने का बेहतरीन तरीका क्या होता है कि आप डी एफ डॉट रीनेम चला दें। फॉर एग्जांपल आप देखिए कॉलम है ये वाला और ये वाला, मैं इसको बोलूँगा D F dot rename, rename बोल दिया। अब जो पहला नाम है उसको मैंने दूसरे नाम के साथ रिप्लेस करना है, ठीक है। मैं यहाँ पे बोलूँगा कि कॉलम्स इज इक्वल टू, यहाँ पे ए कॉल को बोलूँगा कि इसको ए कर दो, या मैं इसको बोलूँगा कॉल अंडरस्कोर ए कर दो, ठीक है, स्मॉल लेटर्स के अंदर। इसको मैं बोलूँगा कॉल अंडरस्कोर बी कर दो। अब किया क्या है मैंने, ये वाले ओरिजिनल नेम थे, छोटी ब्रैकेट स्टार्ट की, डिक्शनरी दे के इसको रिप्लेस कर दिया इससे। ये दूसरा ओरिजिनल नेम है, इसको रिप्लेस कर दिया इससे। इन प्लेस ट्रू का मतलब है कि डेटा सेट के अंदर चेंज कर दी जाए, ठीक है। अब इसको हम रन करते हैं, रन किया, ये रन हो गया। अब रन करने के बाद हम यहाँ पे डी एफ भी तो लिखना है ना, ठीक है। तो आप देखें कि जो डेटा सेट का नाम ए स्पेस कॉलम था, बी स्पेस कॉलम था, यहाँ पे हमने कॉलम अंडरस्कोर ए और कॉलम अंडरस्कोर बी कर दिया, ठीक है। यहाँ तक आपको अच्छी तरीके से समझ आ गई होगी कि किस तरीके से ये सारा सिस्टम चल रहा है, ठीक है जी। अभी इसी तरह अगर हम नेक्स्ट मूव करें तो आप देखेंगे कि यहाँ पे इसको रीनेम करने के और भी बड़े तरीके हैं, ठीक है। वो कौन-कौन से तरीके हैं, आप सिंपली क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे डी एफ डॉट कॉलम्स लिखने के बाद इक्वल टू का साइन लगाएं और यहाँ पे कॉलम्स के नाम चेंज कर दें। मतलब मैं यहाँ पे ए के ए ए बढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे डी एफ को दोबारा से डिस्प्ले करके देखते हैं कि क्या होता है। लुक, तो आप क्या करें, इसको पहले से पता है कि पहले दो कॉलम है, तो आप इस तरीके से भी रीनेम कर सकते हैं, रीनेम कॉलम्स। सिंपली क्या करें, ऊपर वाला पूरा फार्मूला लिखने की बजाय आप सिंपली ये दो नाम दे दें, ठीक है। तो ये रीनेम हो जाएगा, column A A and column B A, ठीक है। इसको बी बी भी कर देते हैं। तो मैंने क्या किया, उनको रिप्लेस कर दिया, ठीक हो गया जी। तो इस तरीके साथ भी आप रिप्लेस कर सकते हैं। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो अंडरस्कोर है, ठीक है, ये रिप्लेस हो जाए किसी और चीज़ के साथ, तो उसके लिए भी हमारे पास कोड है, करेक्टर या स्ट्रिंग या कुछ भी आपने चेंज करना तो वो कैसे करना है, ठीक है। उसके लिए आप क्या करेंगे, सिंपली हमने यहाँ पे लिखना है D F dot columns is equal to column A A के अंदर, ठीक है, और कॉलम बी बी के अंदर जो भी चीज़ें हैं उनको रिप्लेस करना है। लेकिन हम यहाँ पे सिंपली इस फार्मूले के बजाय जो हमें github कोपायलट ने बताया, हम यहाँ पे लिखेंगे डी एफ डॉट कॉलम्स करने के बाद डॉट स्प्रिंग, अभी रिप्लेस किस चीज़ को करना है वो यहाँ पे लिखनी है, किसके साथ करना है वो यहाँ पे लिखनी है, ठीक है, समझ रहे हैं बात को। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने अंडरस्कोर को रिप्लेस करना है, ठीक है, इसको अंडरस्कोर को हम एक किसी और कैरेक्टर के साथ जो है वो चेंज करना चाहते हैं, ठीक है, तो मैं कहता हूँ उसको एस्टेरिक के साथ चेंज करते हैं। Let's see कि ये चेंज होता है या नहीं होता, और फिर हम डी एफ यहाँ पे लिखते हैं। तो आप देखें कि यहाँ पे क्या हुआ है, कुछ चेंज नहीं हुआ, क्योंकि उसने बोला है कि यहाँ पे जो आप चेंज लेके आना चाह रहे हैं वो असल में the default value of regex will change from true to false, ठीक है। तो हमने क्या करना था, इसे स्पेस में चेंज करके देखते हैं, ठीक है, फिर नहीं हुई। तो मसला क्या चल रहा है यहाँ पे, बेसिकली हमने यहाँ पे अंडरस्कोर डालते हैं और यहाँ पे स्पेस डाल देते हैं, ठीक है, समझ आई। तो मैंने जब बताया था कि जो चीज़ चेंज करनी है वो यहाँ पे, जो चीज़ चेंज होनी है वो यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम टू के साथ इसको रिप्लेस करते हैं तो you see अब कोई चेंज नहीं आ रही, क्योंकि डी एफ अपडेट हो चुका है इसके अंदर, ठीक है। तो ऑलरेडी हमने यहाँ पे एक स्पेस के साथ चेंज लेके आए हैं, ठीक है जी। तो आप देखें कि हमने उसको स्पेस के साथ चेंज कर दिया था। अब अगर इसको दोबारा आपने चेंज करना है स्पेस से टर्न करके अंडरस्कोर में, तो यहाँ पे स्पेस दे दें, यहाँ पे अंडरस्कोर दे दें, तो आपका कॉलम चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसके साथ ये इस तरीके से इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं किसी भी एक करेक्टर को। तो अक्सर ये होता है कि आपके सारे कॉलम्स के अंदर कोई ऐसी चीज़ आ रही होती है जिसे आपने रिप्लेस करना है, तो, तो ये एक तरीका आता है, ठीक है। फिर आप क्या कर सकते हैं, प्रीफिक्स या सुफिक्स इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। कैसे? फॉर एग्जांपल यहाँ पे एडिंग प्रीफिक्स, प्रीफिक्स का मतलब है कि कॉलम ए ए से पहले कुछ आए, ठीक है। एडिंग प्रीफिक्स करने से क्या होता है, D F dot column dot string dot replace, ये तो पहले स्ट्रिंग रिप्लेस वाला आ रहा है, हमने करना है D F dot add prefix, ठीक है। प्रीफिक्स क्या ऐड करना है यहाँ पे वो आपने लिख देना है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ बाबा अंडरस्कोर, ठीक है, बाबा ही लिखता हूँ, बाबा अंडरस्कोर लिखता हूँ। तो आप ये देखिएगा कि अगर मैं डी एफ दोबारा से यहाँ पे प्रिंट आउट करता हूँ, लुक, तो यहाँ पे कोई चेंज नहीं आई। उसकी रीज़न क्या हो सकती है, जस्ट इमेजिन।
क्या चीज़ हो सकती है इसकी रीज़न? ऐड हमने किया प्रीफिक्स और वो इसके अंदर ऐड नहीं हुआ, रीज़न क्या हो सकती है? Let's again try this, नहीं हुआ ऐड। अब इसके अंदर हम इसको for example D F dot add underscore prefix, ठीक है, इसके अंदर ये करते हैं डॉट इन प्लेस, जैसे हमने ऊपर वाले में लगाया था, ठीक है। ये देखें यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे हमने comma in place dot true किया था ना, let's see कि अगर ये काम करता है, ठीक है, देखते हैं कि जी ये काम करता है कि नहीं करता। मेरा नहीं ख्याल करेगा, but we can have a look, क्योंकि यहाँ पे एरर दे रहा है। तो दूसरा तरीका क्या हो सकता है, आप इसको D F is equal to कर दें तो वो अपडेट हो जाएगा डी एफ, ठीक है। अब यहाँ पे डी एफ इसके साथ प्रिंट करते हैं, let's see कि क्या होता है। तो आप देखें कि यहाँ पे कॉल ए इसके अंदर आ चुका है, ठीक है। अब अगर आप पीछे वाले को दोबारा से रन करते हैं तो वहाँ पे भी कॉल ए आ जाएगा। तो ये क्या होता है असल में आपके पास पिछले सारे अटैच हो रहे होते हैं। तो हमने क्या करना है, इससे, इससे ऊपर वाले सारे जो है उसे रन करते हैं बारी बारी, ठीक है। अब इसे रन करते हैं तो हमारे पास ये आ गया। अब हमने इसके अंदर ऐड करना है बाबा अंडरस्कोर, तो आप ये देखें कि यहाँ पे प्रीफिक्स ऐड हो जाएगा बाबा अंडरस्कोर। अगर आपने सुफिक्स ऐड करना है सिंपली इसको कॉपी करें पूरे के पूरे को, यहाँ पे पे-, पेस्ट करें, और सुफिक्स क्या होता है एंड पे ऐड करना किसी चीज़ को, यहाँ पे देखिएगा ऐड सफिक्स, ठीक है, डबल एफ के साथ ऐड सफिक्स करना है तो एंड पे भी अंडरस्कोर बाबा कर देना है, ठीक है। तो ये आप देखिएगा यहाँ पे एंड पे भी बाबा आ गया, फर्स्ट में भी बाबा आ गया। तो मैं इस तरीके से इसके अंदर सुफिक्स और दूसरी चीज़ें ऐड कर सकता हूँ। तो मैं इसको रिटर्न करता हूँ अपनी सिंपल प्लेस पे डी एफ डॉट जो हमने कॉलम्स का लगाया था, ठीक है। तो हमने क्या किया था बेसिकली यहाँ पे एक सादा सी कमांड लगाई थी, इसी को मैं दोबारा से यूज़ करता हूँ डी एफ डॉट कॉलम्स, इसको मैं यहाँ पे इज़ इक्वल टू, आप देखिएगा ये वाला लगाया, इसके अंदर लिखा पहला कॉल अंडरस्कोर ए, वो ख़ुद ब खुद मुझे गूगल एडसेंस ने, अ, सॉरी, अ, github को पायलट ने बता दिया। अब यहाँ पे इसको मैं डी एफ को देखता हूँ तो मेरे पास कॉलम ए और कॉलम बी आ गए, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको रीनेम कर सकते हैं। अब इसके बाद जो अगली चीज़ है हमारे पास वो डिफरेंट किस्म की, अ, ट्रिप्स और हैं। वो क्या है, सबसे पहले कि यहाँ पे हम आगे हैं, तीसरे नंबर पे ये चौथी हमारे पास होगी, फोर्थ पे यूजिंग टेम्पलेट डेटा, ठीक है। टेम्पलेट डेटा कैसे यूज़ करना है डिफरेंट लाइब्रेरीज़ को यूज़ करते हुए, ठीक है। उसमें pandas का भी यूज़ है, बाकियों का भी। तो सबसे पहले हम करेंगे import pandas as P D, import sorry import numpy as N P, और फिर बाद में import seaborn as S N S. तो बेसिकली सीबॉर्न के अंदर ना काफ़ी ज़्यादा डेटा सेट्स मौजूद हैं। फॉर एग्जांपल मैं पहला डेटा सेट डाउनलोड करता हूँ डी एफ डॉट सॉरी उसको डेटा फ्रेम का नाम देंगे is equal to S N S dot load data set, और इसके बाद टिप्स की बजाय मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टाइटैनिक, ठीक है। तो हमारे पास डी एफ के अंदर कश्ती का डेटा सेट आ जाएगा, इसको मैं कश्ती ही बोलता हूँ, ठीक है। तो देखिएगा आप कश्ती डॉट हेड, तो ये मेरे पास डेटा सेट आ जाएगा। मैंने क्या किया, यहाँ पे एस एन एस यानी कि सीबॉर्न लाइब्रेरी के अंदर से डेटा डाउनलोड करके यहाँ पे ले आया। तो आप देखिएगा हमारे पास ये डेटा कुछ देर में आ जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे क्या मसला आ रहा है, लेट मी सी, एरर क्या आ रही है, certificate verify failed, unable to get local issue certificate. Let's see कि अगर हम टाइटेनिक के स्पेलिंग मेरे ख्याल से कुछ गलत है, लेट्स सी के और कौन सा डेटा हम ले सकते हैं। यहाँ पे टिप्स का अगर लें, यस टिप्स का ले सकते हैं, आयरस का ले सकते हैं। यहाँ पे अगर फूल का डेटा सेट लें जो हमने पिछली एग्जांपल्स में भी किया है, इसको मैं फूल कह देता हूँ। फूल के बाद यहाँ पे आयरस का डेटा सेट ले लेते हैं, ठीक है, आयरस। तो यहाँ पे फूल डॉट हेड आ जाएगा। तो आप देखें ये भी नहीं डेटा सेट आ रहा, आयरस का भी नहीं आ रहा इसके अंदर। I think there is some problem going on, let me see क्या प्रॉब्लम है। हम्म, सर्टिफिकेट एरर आ रहा है। खैर, तो आप इस तरीके से डेटा सेट डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे बेसिकली हम S N S dot load data set और टिप्स का डेटा लेते हैं फॉर एग्जांपल। तो इसको आप डेटा फ्रेम का नाम दे सकते हैं, D F is equal to S N S dot tips. तो इसको अगर आपने देखना है तो डी एफ डॉट हेड की कमांड लगाएंगे तो ये आपके सामने पूरा डेटा सेट आ जाएगा जिसके अंदर ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो आप इसको देखने के बाद देखें यूजिंग टेम्पलेट डेटा लिया। अब इस डेटा सेट की अगर छोटी सी समरी देखनी है ना, समरी, तो आप डी एफ डॉट डिस्क्राइब का फंक्शन यूज़ कर लें सिंपली, ये लें जी। तो इसमें क्या क्या है, काउंट कितना है, 244 इंस्टेंसेस हैं, मीन कितना है, स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, मिनिमम कितना है, और ये सारी चीज़ें इसके अंदर हैं। अगर आपने समरी के अलावा आपने देखना है जी इसके कॉलम्स के नेम, ठीक है, कॉलम नेम्स सिंपली, क्योंकि अक्सर हम करते हैं ना इस तरह के कॉलम्स लेने के, तो आप देखें तो हमारे पास कॉलम्स नेम आ जाएंगे। तो इस तरीके से हम यहाँ से पकड़ के इसे कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपने इस डेटा सेट को अच्छे तरीके से डिफरेंट, अ, किस्म की चीज़ों के साथ यूटिलाइज़ करना है, then you can actually do a lot of things with that. Describe के अंदर ये आ गया। अब अगर D F dot sorry summarise नहीं sorry D F dot columns ये वाला हो गया। अब अगर आपने वही डेटा सेट यूज़ करने के बाद उसे सेव करना है ना, ठीक है, saving a template data set, saving a data set, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, D F to C S V करना है तो tips dot C S V करेंगे और जिस फोल्डर में करेंगे ना वहीं पे सेव हो जाएगा। मैं यहाँ पे अगर करता हूँ तो ये यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे टिप्स की एक फ़ाइल आ जाएगी, ठीक है, टिप्स सेव, ठीक है। ये ऐसे मैंने नाम दिया क्योंकि हमारे पास टिप्स की एक और थी। ये मैंने रन किया, ये देखें टिप्स की फ़ाइल मेरे पास आ गई, ठीक है। तो इसे आप व्यू करके भी देख सकते हैं, ये आपके साथ पास पूरा डेटा सेट आ गया। ये मैंने एक्सटेंशन की हुई है एक्सेल व्यूवर्स की, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल व्यूवर की, ये आप कर भी सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास डेटा सेट सेव भी हो जाते हैं। अगर आपने इसको एक्सेल में करना है तो D F dot to Excel, ठीक है, तो tips dot save dot X L X X की फ़ाइल आ जाएगी। तो मैं इसको रन करता हूँ तो आप देखें कि यहाँ पे क्या मसला आया, let me see, no module open py Excel, कहता है कि ये वाला मॉड्यूल आपको चाहिए इस को रन करने के लिए। तो मैं क्या करता हूँ अक्सर यहाँ पे पिप इंस्टॉल ओपन पाई एक्सेल, इसको मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ, ठीक है। ये देखें पिप इंस्टॉल ओपन पाई एक्सेल, इसको आपने इंस्टॉल करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऑलरेडी यहाँ पे आपके मॉड्यूल के अंदर ये इंस्टॉल हो जाएगा। आपने कर्नल को रीस्टार्ट करना है, रीस्टार्ट करने के बाद इसके ऊपर वाले सारे दोबारा से रन कर देने। उससे क्या होता है कि ये जो है ये कोई मसला क्रिएट नहीं करता, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे एज ए कमेंट यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो हमने एक्सेल में जब ये फ़ाइल सेव करनी तो आप देखिएगा होपफुली अब काम कर जाएगी।
यस, तो ये देखिए हमारे पास एक्सेल की फ़ाइल भी आ गई, हमारे पास सी एस वी फाइल भी आ गई, तो दोनों फाइल आ गई। तो आप इसको एक्सेल में भी ओपन कर सकते हैं, बेसिकली इस वजह से मैंने ये चीज़ें बताई हैं। इसके अलावा डी एफ टू टू लिखेंगे तो आप देखें C S V, dictionary, clipboard, Excel, features, G P Q, H D F, H T M L, JSON, LaTeX और मार्कडाउन, और इसके अलावा नमपाई एरे और बहुत सारी चीज़ों में भी इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है जी, तो ये इसके लिए ज़रूरी था यूजिंग टेम्पलेट डेटा, हमने किस तरीके से यूज़ करना है किसी टेम्पलेट डेटा को। अब अगर हमारे पास अपना कोई डेटा कहीं पे पड़ा हुआ है तो उसको कैसे यूटिलाइज़ करना है, ठीक है। तो चौथा था using template data, using your own data, ठीक है। तो इसको पांचवा कह देते हैं। आपने इसको रन किया, सिंपल क्या करना है आपने जी, import, import pandas as P D, मैं बार बार इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको याद रहे। तो ये देखें यहाँ पे pandas में गलती थी तो फ़ौरन आ गया import pandas at P D. अब यहाँ पे हमने करना है D F is equal to P D dot read C S V, read underscore C S V, and then आपने उस फाइल का नाम देना जो उस फोल्डर में पड़ी हुई है, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास सी एस वी रीड करनी है तो मैंने सी एस वी जो उसी फोल्डर के अंदर pandas के अंदर पड़ी हुई है मैंने उसी को यहाँ पे रीड कर लिया, ठीक है। मैंने डाउनलोड नहीं किया कोई डेटा, मैंने उसी को रीड करके यहाँ पे उसको उसका नाम दे दिया, ठीक है। सी एस वी रीड करनी तो इस तरीके से, एंड अगर आपने एक्स एल एस रीड करनी है तो आप D F is equal to P D dot read Excel simply, तो आप देखें यहाँ पे एक्सेल की फ़ाइल रीड होगी। तो सी एस वी और एक्सेल की फ़ाइल आप इस तरीके से रीड आउट कर सकते हैं, ठीक है जी। तो करके देखते हैं कि वाकई ये काम भी कर रहा है कि नहीं कर रहा। पहले इसको करते हैं डी एफ डॉट हेड कर लेंगे इसे, फिर चेक करने के लिए कि ये हुई है कि नहीं। तो ये देखें आप, आपके पास ये फ़ाइल सारी आ गई है। अब अगर इसके बाद हम दूसरे वाले को चेक करें तो मैं पहले को कमेंट आउट करता हूँ, तो अब इसको रन करते हैं, एग्जैक्टली ये काम कर रहा है फिर भी। तो हुआ क्या है, हमने दोनों फाइलों को चेक कर लिया है बेसिकली, ठीक है जी। तो ये थी पांचवी यूजिंग योर ओन डेटा, ठीक हो गया। तो यहाँ तक आपको इस वीडियो में समझ आई कि एक्सेल की काफ़ी टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं जिन्हें हम यूटिलाइज़ करके बहुत सारे काम कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको और भी टिप्स देने वाला हूँ, सो स्टे ट्यून्ड। एंड आपकी जो आज की असाइनमेंट है, आपने जितना मैंने बोला है आपने ये पूरी नोटबुक के अंदर कमेंट्स इसी तरह लिखने हैं, ठीक है। जैसे ये मैंने कमेंट लिखा है, आपने क्या करना है, how to find the version, इसके नीचे आपने अपनी पूरी नोटबुक लिखनी है कि first of all we have to import the data frame and then we have to write this command, that command and that, this and that, ये सारी चीज़ें आपने लिखनी है, ठीक है जी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।